सबी पत्रकार मित्रों, छायकार बंदुओं आफ सबी का मैं हिर्दे की गहराईयों से श्वागत अभिननन करता हूँ और मैं आगरा करता हूँ अपने प्रदेश के मीडिया प्रभारी मनीश दिछी जी से की सवसर पर माननी मुख्यमंत्री जी का फुस्प बुच्छ दे करके पटका पहना करके स्वागत अभिननन करेंगे मानी मनीश जी मानी हिमान्शो जी हमारे साप्रभाजी जी है पटका पहना करके मानी मुख्यमंत्री जी का श्वागत अभिननन सबी का संबोधन करने का कश्क्रे मानिनी मुख्वंत्री है मित्रों में आज किस इसी में आप सब का विर्देश स्वागत करता हूँ आप सब जानते हैं कि देश के ठारवी लोग सभा के लिए चुनाओ का कार्य, चुनाओ परशार का कार्य तीजी के साथ आगे बढ़ चुका है और पहले चन का चुनाओ 19 अप्रेल को होनी जा रहा है साच चुनों में होनी वाले इन चुनाओं को लेकर के भारती चंता पार्टी ने कल आधनिय प्रधान मंत्री से नरेंद्र मोधी जी के करकमलों से अपना संकल्प पत्र जारी किया है भारती जंता पार्टी 2014, 2017, 2019, 2022 के जो उत्तर प्रदेश विधान सभा के चुनाओं या फिर लोक सभा के 2014 और 2019 के लेक्सन थे इन सभी चुनाओं में या राज्य विधान सभाओं के चुनाओं में पहले चुनाओं से जो राजनितिक दलों के एक परपार्टी वनी थी कि हम गोश्णा पत्र जारी करेंगे गोश्णा पत्र नहीं बलकि एक संकल्प पत्र भारती जंतापार्टी ने जारी कर्म प्रारम किया और कल भारत के समिधान के सिल्पी बाबा साहब डॉक्टर भीम राओं बेटकर जी की पावण जेन्ति के उसर पर प्रधान मंत्री मोदी जी के करकम्रों से भारती जंतापार्टी का थारवी नोगसभा के लिए अपना संकल्पत्र जारी हुआ है आपने कुछ चीजें संकल्पत्र में देखे होंगे कि संकल्पत्र की पैड़ी चार प्रतियां जिन चार आधारस्थम्वों को ले करके यह चुनाओं में भारतिय जंतापार्टी उतरी है उन चार आधारस्थम्वों को प्रतिनिजित्व करने वाली युवा, महिला, गरीब और किसान एक-एक प्रति उनको प्रधान मंत्री जी के गरकमलों से प्रदान की गई लित्रों, यह जो भी संकल्पत्र भारतिय जंतापार्टी ने जारी किया है अधारतिय जंतापार्टी के वले एक राजनितिक दल्मात्र नहीं बलकि भारत की मिशन को विजन बान करके भारत के विजन को मिशन बान करके उसको प्रभावी धंग से लागू करने की 140 कुरूर लोकों की आकांसा का प्रतिक बना है और इसलिए इस पूरे चुनावम को जब हम देख रहे हैं तो जो देश का एंबिसन है वह मोदी जी का मिशन है और जो मोदी जी का मिशन है विजन है वह हम सब का मिशन है यह हर भारतवासी आज इसको इस रूप में ले करके चलना है संकल पत्र यह मोदी की गारंटी पर इस देश को विश्वास है अगरत का आज हम दर्शन कर रहे हैं नामी पांच वर्ष्ड के लिए हमारा विजन डॉकुमेंट क्या होगा उस संकल पत्र में एक एक सेक्टर को चिन्हित करके उसका उलेक भी किया गया है आपने इस वदलतेवे भारत को देखा है पहली बार योजनाओं का सत परसत लाब गाओं को गरीबों को किसानों को युवाओं को महलाओं को मिलतेवे दिखा है 80 करोड लोगों को फिरीमे राचन की सुविधा का लाब करोना जैसी महमारी के दोरान प्रारंब की गई चार वर्स की योजना चार वर्स से लिए चलिया रही है उसना अगामी पांच वर्स के लिए जाली करनी की बात 60 करोड लोगों को देश के अंदर पांच लाक रुपी की स्वास्ते भीमा का आयुस्वान भारत की सुविधा इसको आगे भी चारी रखने के लिए भारतिये जंता पार्टी आस्वासन दे रही है भश्ताचार पर प्रभावी अंकुज और इसकी सुरुवात होती है जंधन एकाउंट से पचास करोड गरीबों के लिए जंधन एकाउंट देश के अंदर खुल जाना चार करोड गरीबों के सिर को ढखने के लिए एक-एक पियमावास की योजना को पलब्द कराना इसके दाइरे को बढ़ा करके आगामी पांच वर्स में तीन करोड नए पियमावास योजना का नाप उपलब्द करवाने का कार्य जैसे अनेक ऐसी योजनाएं चायवाब 12 करोड किसानों को पियम किसान निधी में 6000 उपलब्द करवाने के कारिक्रम इन सभी योजनाओं को जो पिछले 10 वर्स के अंदर देश के अंदर प्रभावी डंग से लागू की गई इन्हें मोदी की गारंटी इस बात के लिए आस्वस्त करती है कि ये आगे भी इसी रूप में इसका लाब बिना बहे दभाव के सभी लोगों को प्राप्त होता रहेगा और इन सभी कारिक्रमों को लेकर के संकल्पत्र ने नेशन फर्स्ट के अपने संकल्पों को आगे बढ़ाते वे ये भी कहा है विक्सित भारत की संकल्पना के लिए आत्म निर्वर भारा चाहिए और ग्लोबल लीडर के रूप में भारत को प्रस्तुत करने के लिए विक्सित भारत चाहिए विक्सित भारत यमसा भारत वाष्यों का सौभाग्य है कि आजादी के अम्परित काल का ये प्रथम चुनाओ अब तक कि किसी भी चुनाओ में पहला ये चुनाओ है जिसमें आत्म निर्वर और विक्सित भारत की संकल्पना को लेकर के चुनाओ लड़ा जा रहा है भारत ने भारती चंता पार्टी ने अपने संकल्पत्र में इन सभी बातों का उलेख भी किया है मोदी जी की कारंटी इस देश के हर तबके के लोगों के लिए एक प्रमाण है ये देश की अस्मित्ता का हो भारत की सुरक्षा का हो भारत की आस्ता का हो भारत की अर्थ विवस्ता के संग्रक्षन और संबर्धन इन सभी को लेकर के मोदी जी की गारंटी इस संकल्पत्र का आधार बना है और इसमें जिन चार अस्तंपों को ध्यान में रख्के कारे किया गया है युवा के लिए जो योजनाय पहले से चली आ रही है चाहे वाब PM स्टार्टप की योजना हो PM स्टेंडप की योजना हो PM मुद्रा की योजना हो PM मिसन रोजगार का कारिकरम हो इन सब के दायरे को बढ़ाने के लिए इंवेट्समेंट इंप्लाइमेंट के साथ जुड़ते वे पेमुद्रा योजना के दाइरे को बढ़ाते वे उसके दाइरे को जो अब तक 10 लाग रुपे तक ये लोन की सुविधा थी अब उसको 20 लाग तक करने का अस्वासन भी भारतिय जनता पार्टी का इस संकल पत्र उपलब्द करवाता है ऐसे ही नारीव सक्ति के लिए की गारंटी तो देता ही है लेकिन इसको प्रभावी करियानवेन भी होना है तीन करोर लगपती दीदी पनाने के लगशे के कारिकरम को आगे बढ़ाना और ये अभियान आगे बढ़ेगा इसके लिए भी भारतिय जनता पार्टी ने अपने संकल पत्र में इसका उल्ले किया है अब तक दस करोर महला स्वेम से भी समों के मात्यम से ये कारिकरम आगे बढ़ाने के कारिक ये गए थे अभी इसके दायरे को बढ़ाने की भी बात संकल पत्र कहता है और यही नहीं जब हम गरीब की बात करते हैं तो गरीब में पहली बार देश के अंदर इस देश के सर्मिक वर्ग को कहीं पहुँच पाया है उसकी पहुँच हो पाई है करोना कालखंड में उन्हें बिरोजगारी भत्ता देने की बात हुई उन्हें सुरक्सा कवर दे करके एक सुरक्सा सम्मान देने का कारे भी हुआ समाजिक सुरक्सा की गारंटी उन्हें उस समय मोदी जी की गारंटी ने दिया था और स्ट्रीट वेंडर के लिए थे लाखोम चारेडी और अन्या इस प्रकार के पट्री बेयोसाईयों को भी प्रभावी घंग से आगे वढ़ाने के लिए जो कारिक्रम चलाए गए उस्सका क्रियानवेन पेम स्वनिधी योजना के दायरे को बढ़ा करके अभी तके नकरिय चेतर में था ग्रामिड चेतर में भी पेम स्वनिधी के दायरे को बढ़ा करके लाखों स्ट्रीट वेंडर को सर्मिक वर्ग को समझिक सुरक्सा के साथ हर प्रकार की सुरक्सा की गारंटी देने का आश्वासन भी यहाँ देता है यह संकल पत्र देता है इसके साथ ही अनदादा किसान के लिए भी तमाम योजनाएं पहले से चल लई है उसके दाइरे को बढ़ाने का कार्य भी यह संकल पत्र देता है और अगर मैं कह सकता हूं कि यह संकल पत्र एक ब्लूप्रेंट है नए भारत का स्रेजद भारत का आत्म निर्वर भारत का और विक्सित भारत का यह संकल्पत्र गोचना करता है रस्ताचार के खिलाब एक निड़ाय क्युद्ध का, अन्तो दैचे सर्वोदै का, एक भारत स्रेश्ट भारत का, आत्म निर्वर भारत का, एक विक्षिट भारत का और ग्लोबल लीडर भारत का. यह संकल्पत्र जिन भी सेक्टर्ज को प्रतिनिजित्व करता है, वे सभी मोदी जी की गारंटी पर आधरी थे. और संबहता यही करण है, कि पहला आम चुनाओ है, जिसके पेड़ाम के बारे में एक आस्वस्तिक अभाव पुरी देश के इंदर पहले से देखने को मिला है. क्योंकि लोगों को इस बात पर विश्वास है, मोदी जी की गारंटी पर विश्वास है, जिक्सित भारत के प्रति उनकी जो आकांसाएं हैं, उनकांसाओं की पूर्थी का माध्यम, मोदी की गारंटी बनेगा, इस बात को लेकर के, जो गूझ पुरी देश के अंदर सुनाई दे रही है, वह गूझ चुनाओं के पैड़नाम के बारे में पहले से ही आस्वस्तिक अभाव की रुप में हम सब को देखने को मिला है. मित्रो, जो बिभिनी सेक्टर्स को यह संकल पत्र छूता है, उसमें मैंने पहले भी बताया, कैसी करोड लोगों को राचन की सुविधा कालाब, निसुल कराचन की सुविधा कालाब अगले पांच वर्स तक देने के लिए भारतिय जनता पार्टी अपने संकल पत्र में जाइसमान भारत के सुविधा तो मिलेगी, लेकिन साथ-साथ इसके दायरे को बढ़ाने का भी आश्वासन देती है, गरीब को पक्ता आवास देने का और उसके दायरे को बढ़ाने का भी आश्वासन देती है, जो कि जो बढ़ियों में रहने वालों के लिए स्लम, डिवल प्रस्टाचार के खिलाब एक नड़ाई लड़ाई लड़ने के लिए देश के अंदर एक समान नागरी संगिता लागू करने के लिए नेशनल इटिकेशन पॉल्सी विक्सित कर अदालापी कारवाई में तेजी लहने के लिए और भारतिय न्याई संगिता की तर्स पर कॉमर्शियल और सिविल नाइक प्रणालियों में बदलाओ करने के लिए भी संकल्पत्र में उलेग किया गया है चुनाव सुधार में भी वन नेशन, वन इलेक्शन की अपने प्रतिवदता को भारतिय जन्ता पार्टी ने अपने संकल्पत्र में स्थान दिया है देश के अंदर गरीबों की उन आकांसाओं के लिए पियम सूर्या हर घर मुप्त बिजली योजना के अंतरगत प्रते गरीब परिवार को प्रतिमा बिजली विल जीरो करने के संकल्प को आगे वढ़ाना मध्य मर्गे परिवारों के घर के पंची करण की कीमत को कम करने के संकल्प को ले करके तीन करोड ग्रामेड छेत्र में लखवती दीदी बनाने के कारिक्रम को ले करके पेम मुद्रा की योजना को उसकी क्रेडिट सीमा को दुगना करने यानि 10 लाग से 20 लाग करने के लिए भसलों के लिए समयबद तरीके से MSP में विर्धी करने को लेकर के और पेम मत्र से संपदा योजना के अंतरगत बीमा कबरेच के विस्तार के लिए भी यह संकल पत्र अपनी प्रतिवदता को दोहराता है PM स्वनिधी के दायरे को ग्रामेड शितर में बढ़ाने के लिए भी सिचाई, कोड श्टोरेज, फूट प्रोसेसिंग और क्रिशी इंफरस्टरक्चर इन सभी के लिए किर्शी इंफरस्टरक्चर मिशन को देश के अंदर लागू करने का भी आश्वासन यहां संकल पत्र हम सब को देता है स्वनिधी भारत की कारंटी के तहद सत्तर वर्ष से अधिक के बरिष्ट नाकरिकों को आयुस्मान भारत का कबर देने का निसुल की इमर्जेंसिय और ट्रामा केर मिशन लागू करने का ट्रांसजेंडर के लिए पहचान पत्र सभी पात्र ट्रांसजेंडर को आयुस्मान भारत कबर देने का पेरामेडिक्स, टेकनिसियन्स, फार्मेसिस्ट और स्थाफ नर्स के प्रसिक्षन को और सुदिर्ड करने का वेडिकल सीड्स को बढ़ाने का और आयुस्मान आरुग्य मंदिर, जन आरुग्य योजना और अन्य तमाम जो आउस्दी केंदर हैं सभी को भी और मजबूत करने, इनके विस्तार करने के लिए भी यहां संकल पत्र अपनी प्रतिपतता को दोहराता है महलाओं के लिए नारी सक्ति वंदन अधिनियम को लोकसवार विनान सभाह में लागू करने सरकारी भरती प्रत्र परिक्साओं में और नियमित्ता पर लगाम के लिए पेपर, लीक, नियंतन, कानून को और सक्ति और प्रभावी डंग से लागू करने के लिए भी इसका प्रावधान संकल पत्र में किया गया है संब्रिद ब्यापारी के लिए MSME के लिए जो सूक्सम लगू मत्यम उद्यम के हमारे उद्यमी है, ब्यापारी है उनके लिए किफाईती बीमा प्रोड़क्ट छोटे ब्यापारी और MSME को किसी भी आपदा के समय आग है, चोरी है, कोई प्राकृतिक आपदा है इन से बचाउन के लिए इनके लिए किफाईती बीमा का कबर नियोप्लब्द कराने और भारत को खिलोनों के विश्वस्तरिय निर्मान के इंदर के रुप में विक्सित करने के लिए भी यह संकल पत्र में इसका उलेक किया गया है दोजार पचीस बगवान विर्षा मुंडा की एक सो पचास्वी पावन जेयन्ती कारिक्रम को जन्चातिय गोरो वर्ष के रूप में बनाने के संकल्प के साथ यह संकल्पत्र इनका उलेक करता है 2030 तक भारत को विश्व एलेक्ट्रोनिक हब के रूप में स्थापित करने भारत को सेमिकंडक्टर और चिप में हेक्षरिंग का केंडर स्थाप भारत का हब भारत हब बने विश्वस्त्रिय उसके लिए और बुलेट ट्रेन नेटवर्क का विस्तार पूरा पुत्तर दक्षिन और देश्क में करने के लिए भी संकल्पत्र में उलेक किया गया है दिश्टल क्रांती में 5G नेटवर्क के विस्तार के साथ ही 6G टेक्नलोजी विक्षित करने में का संकल्प भी इसके यहां पे द्वराया गया है ग्लोबल कॉन्फरेंस और एक्जिविशन के लिए बड़े कन्विंशन सेंटर की ये तायरे को बढ़ाने जैसे दिल्ली में यसो भूमी के साथ ही हमने प्रगति मैदान में भी देखा होगा कि वर्ड क्लास इंफरस्ट्रक्चर कन्विंशन सेंटर के रूप में कैसे दिख्षित हुए है उस परकार के एक नए एक सेंटर डिवलप करने के साथ ही पुलिस वर्ड नाइजेशन के लिए भी टेक्सेवी, टेक्ट्रेंड और टेक्स्री सुसजित बल से बल के लिए भी राज्यसरकारों के सयोग को भी राज्यसरकारों को सयोग देने के लिए भी संकल पत्र में बचनबददा दोराई गई है एक सुरक्षित भारत के लिए और नए भारत के लिए नए I.I.T. और I.M. एमस की स्थापना वन नेशन वन इस्टुटेंट आईडी लागू करना उच्छ सिक्सा के नए केंदर स्थापित करना मुनवक्ता पूर्ण सिक्सा सुनिश्चित करना और टेक्नलोजी के मात्यम से सुलब सिक्सा सुनिश्चित करने के संकल्प को लेकर के यहां संकल पत्र अपनी प्रतिवज्टा को दोराता है खेलो इडिया खेलो के साथ ही देश ने ओलम्पिक में और कॉमन वेल्थ में यहांने अंतराष्टी इंटरनेशनल जो टूनामेंट होए हैं उनमें भारत ने अपने मैडल की संख्या बढ़ाने में काफी सभलता प्राप्त की 2036 में भारत उलम्पिक की मेजवानी कर सके इसके लिए भी यह संकल्पत्र अभी से अपने आपको इसके साथ प्रतिवद्य करता है खेलों को राष्टी और अंतराष्टी अस्तर पर प्रोचसाहित करने के लिए नए स्टेडियम बनाने अत्याधुनिक प्रसिक्षण केंद और इंफ्रस्टक्चर के विकास के लिए सेवा नप्रित खिलाडियों को सैक्सिक, रोजगार और पदोनती के अउसर प्रदान करने के लिए खेल उटकरणों के मैनिफेक्षरिंग को प्रोचसाहित करने के लिए और खेल छित्र में स्टार्टप को बढ़ावा देने और तक्निकी इकोसिस्टम के मदद के लिए भी यह संकल पत्र अपनी प्रतिवत्ता को दोराता है साइंस एंड टेक्नोलोजी के लिए इनोवेशन के लिए देश के अंदर अलग-अलग सिटी में साइंस पार्क स्थापित करने और मोसम के लिए तयार और जलवाई स्मार्ट बनाने के लिए राज्टे वायू मंदलियद इस मिशन सुरू करने के कारिक्रम के साथ भी इस संकल पत्र इसका उले करता है नदियों के संडक्षन और काया कल्प के कारिक्रम के साथ ही नमामी गंगे प्रियोजिना के दाएरे को बढ़ाने सभी नदियों को फेजवाई इसके दाएरे में लाने के लिए कारिक्रम को और दुनिया में रामण मोहत्सो के आयुजन को प्रोटसाहित करने के लिए यह संकल पत्र अपनी प्रतिवधिता को तोहराने तोहराता है सुरक्षित भारत यह मोदी की गारंटी है और इसके लिए एक इकृत्र सैन्य थेटर कमांड स्थापित किये जाने साइबर सुरक्षा नीतियों को प्रभावी क्रियानवन करने के लिए संकल पत्र अपने आपको पूरी मजबूती के साथ भारतिये जनता पार्टी देश की जनता को आस्वस्त करती है भारत को विश्व भार्मेशी के एक हप की रुपे स्थापित करने के लिए भी इस संकल पत्र देश्वास्यों का आश्वस्त देता है इसके साथ ही भारतिये जनता पार्टी मोदेगी कारंटी के आधार पर जिक्सित भारत की संकल पना के साथ आगे बढ़ा है हम उत्तर प्रदेश की ओर से इस बारे में आस्वस्त कर सकते हैं कि उत्तर प्रदेश में एक बदलते उत्तर प्रदेश को दुनिया ने देखा है और देश के अंदर जो आवाज है प्रदानमंत्री मोदी जी ने पिसले दस वर्ष के अंदर देश के अंदर जिस नए भारत का दर्सन 140 कुरूर भारत वास्यों को कराया है इसके आधार पर मैं कह सकता हूँ कि अवाबाज उत्तर प्रदेश के अंदर हर जन्पत की है हर संस्तिय सीट की है और इस आधार पर मैं कह सकता हूँ कि असी बने का आधार NDA 400 पार फिरेगवार मोदी सरकार का संकल्प अवज से पूरा होगा और प्रदानमंत्री मोदी जी के द्वारा जारी किये गए संकल्पत्र पर हरत भारत वासी उसको अपना विजन बनमान अपना मिशन मान करके उनके विजन उनके विजन को अपना मिशन मान करके पूरी प्रत्वत्ता के साथ नई सरकार बनाने में अपना योगदान देगा धन्यबाद धन्यबाद पानी मुक्तुन्प्री जी मैं प्रेस के मित्रों से आगरा है आप तभी का स्वल्पाहार है और फलाहार है करके ही जाएंगे सभी धन्यवाद थेंकियो रिवन